Jai Hind friends, मैं आप सबका GENERALSTUDY के इस यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। आज का हमारा टॉपिक है PREHISTORICAL AGE अर्थात प्रागैतिहासिक काल। इसमें हम जानेंगे कि प्रागैतिहासिक काल को कितने भागों में बांटा गया है, कि पूरा पाषाण काल का एज क्या था, मध्य पाषाण काल क्या मतलब उसका समय क्या था तथा नव पाषाण काल का समय क्या था। चलिए देखते हैं। इसमें पहला पॉइंट है कि प्रागैतिहासिक इतिहास के उस काल को कहा जाता है जब मानव तो अस्तित्व में थे, लेकिन जब लिखाई का आविष्कार न होने से उस काल का कोई लिखित वर्णन नहीं मिलता है। अर्थात वह समय जिसमें कोई भी लिखाई का कोई भी साक्ष्य प्राप्त नहीं हुआ है उसे प्रागैतिहासिक काल कहा गया है। प्रागैतिहासिक काल में मानवों का वातावरण बहुत भिन्न था। वे अक्सर पहाड़ों तथा जंगलों में रहते थे तथा वे कबीलों में रहते थे और साथ साथ मिलकर जंगली जानवरों का शिकार करते थे तथा उनका उपयोग भोजन के रूप में करते थे। मानव प्रागैतिहासिक पत्थर के उपकरण का उपयोग 3.3 मिलियन साल पहले से होमोनिन्स और लेखन प्रणालियों के आविष्कार के बीच की अवधि है। सबसे पहले लेखन प्रणाली 5300 साल पहले दिखाई दी थी, लेकिन लेखन को व्यापक रूप से अपनाए जाने से में हजारों साल लग गए और 49वीं शताब्दी तक या वर्तमान तक भी कुछ मानव संस्कृतियों में इसका उपयोग नहीं किया गया था। यहाँ पर देख रहे हैं कितने समय बाद जो मानव का विकास हुआ था, मानव के विकास होने के बाद कितने समय पश्चात जो है कि मानव अपना जो लिखना पढ़ना सीखा था। मेसोपोटामिया में सुमेर, सिंधु घाटी सभ्यता और प्राचीन मिस्र अपनी खुद की लिपियों को विकसित करने में ऐतिहासिक रिकॉर्ड रखने वाली पहली सभ्यता थी। यह शुरुआती कांस्य युग के दौरान पहले से ही था। जो सबसे पहले जो थे, जो लेखन जिसमें खुद की लिपि थी वो थे मेसोपोटामिया में सुमेर था, सिंधु घाटी सभ्यता थी और प्राचीन मिस्र जो थी वो सबसे विकसित जो लिपि थी उसकी थी और यह रिकॉर्ड उसी के नाम है। अगला है कि ऐसे कई जानवर थे जो आधुनिक दुनिया में नहीं मिलते, जैसे कि मैमथ हो गए और बालदार गेंडा हो गया। मैमथ जो था वो विशाल हाथी होता था जो आज के हाथी की तुलना में बहुत ही अधिक बड़ा होता था। बालदार जो गेंडा होता था उसमें जो ठंडी अधिक पड़ने के कारण जो गेंडों के जो शरीर होते थे वो बाल बहुत ही अधिक मात्रा में होते थे। विश्व के कुछ हिस्सों में आधुनिक मानव से अलग भी कुछ मानव जातियाँ थी जो विलुप्त हो चुकी है, जैसे कि यूरोप और मध्य एशिया में रहने वाले निएंडरथल मानव थे, इसका जो है विलुप्त हो चुके हैं। जो निएंडरथल मानव थे वो विलुप्त हो चुके हैं। इस काल में मानव इतिहास की कई महत्वपूर्ण घटनाएं हुई, जिनमें हिमयुग, मानव का अफ्रीका से निकलकर अन्य स्थानों में विस्तार हुआ था, आग पर स्वामित्व पाना, कृषि का आविष्कार, कुत्तों व अन्य जानवरों को पालतू बनाना इत्यादि शामिल है। ऐसी चीज़ों को केवल चिन्ह ही मिलते हैं, जैसे कि पत्थरों के प्राचीन औजार, पुराने मानव पड़ाव का अवशेष और गुफाओं की कला। देखते हैं कि जो पत्थर थे वो किस प्रकार के इनका औजार थे। जो पत्थरों का औजार था तो कोई देख रहे हैं यहाँ पे कि कुछ नुकीले टाइप है। ये जो है कि ये अधिक विकसित नहीं है, ये पूरा पाषाण काल का जो सबसे निम्न पूरा पाषाण है उससे संबंधित है।
अगला है कि जो ऐसी चीज़ों के केवल चिन्ह मिलते हैं। पहियों का आविष्कार भी इस काल में हो चुका था, जो प्रथम वैज्ञानिक आविष्कार माना जाता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन बन सकता है दोस्तों कि प्रथम वैज्ञानिक आविष्कार क्या था, तो वो था पहिए का आविष्कार जो था वो प्रथम वैज्ञानिक आविष्कार था। इतिहासकार प्रागैतिहास के कई श्रेणियों में बांटते हैं, जिसमें इसको तीन भागों में बांटा गया है, जिसमें मुख्यतः है पाषाण युग है, जब औजार या वह हथियार केवल पत्थर के ही बनते थे। कांस्य युग, जब औजार व हथियार कांस्य या ब्रॉन्ज के बनने लगे थे। तथा तीसरा लौह युग, जब औजारों व हथियारों में लोहे का इस्तेमाल शुरू हो गया था। फिर चलिए देखते हैं कि इसमें पाषाण में क्या है। पाषाण युग को तीन भागों में बांटा गया है, जिसमें पूरा पाषाण काल है। तो पूरा पाषाण काल में देखते हैं कि क्या है कि पूरा पाषाण काल ऐतिहासिक युग का वह समय है जब मानव ने पत्थर के औजार बनाना सबसे पहले आरंभ किया था। तो यह पूरा पाषाण काल में आते हैं। यह काल आधुनिक काल से 25 से 20 लाख साल पूर्व से लेकर 12,000 साल पूर्व तक माना जाता है। इस दौरान मानव इतिहास का 99% विकास हुआ था, अर्थात यह पूरा 100% विकसित नहीं हुए थे। भारत में पूरा पाषाण काल के अवशेष तमिलनाडु में कुरुनूल, कर्नाटक के हुंसगी, उड़ीसा के कुलियाना, राजस्थान के डीडवान के श्रृंगी तालाब के निकट और मध्य प्रदेश के भीमबेटका और छत्तीसगढ़ के रायपुर, रायगढ़ जिले के सिंघनपुर में भी मिलते हैं। तो ये हो गए पूरा पाषाण काल हो गया, जिसका समय है 25 से 20 लाख ईसा पूर्व, जो कि 12,000 साल पूर्व तक था। फिर इसमें देखने में मिलता है कि इस प्रकार यहाँ पे देख रहे हैं पत्थरों का क्या डिजाइन था उस समय, जिससे इसे शिकार करते हैं। फिर इस अगला है कि इस काल को जलवायु परिवर्तन था उस समय के पत्थर के हथियारों तथा औजारों के प्रकारों के आधार पर निम्न भागों में बांटा गया है। पहले देख लेते हैं कि इसमें जो आगे थे मध्य पाषाण काल था, नव पाषाण काल का एज क्या था। तो जो मध्य पाषाण काल था उसका एज था 12,000 साल पूर्व से 10,000 ईसा पूर्व तक था। और जो नव पाषाण का जो एज था वो 95 ईसा पूर्व के आसपास हुआ था, जिसमें आधुनिक मानव जो थे वो विकसित हुए थे। फिर आगे देखते हैं कि पूरा पाषाण काल में निम्न पूरा पाषाण क्या है। तो निम्न पूरा पाषाण में यह पूरा पाषाण काल का लंबा समय था। इस समय मनुष्य पत्थरों से निर्मित औजार का प्रयोग करते थे। हस्तकुठार, खंडक, हस्तकुठार अर्थात जो हाथों से जो बनाई गई कुल्हाड़ी थी उसका उपयोग, जिसमें पत्थर लगाए जाते थे, न कि लोहे की कोई वस्तु बनी होती थी उसमें। अधिकांश पूरा पाषाण युग हिमयुग से गुजरा है। निम्न पूरा पाषाण स्थल भारतीय महाद्वीप के लगभग सभी क्षेत्रों में प्राप्त होता है, जिसमें असम की घाटी, सिंधु घाटी, बेलन घाटी और नर्मदा घाटी प्रमुख रूप से है। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि निम्न पूरा पाषाण कहाँ का मिल जाता है, तो वो है असम की घाटी, सिंधु घाटी, बेलन घाटी और नर्मदा की घाटी है। तथा इनके जो पत्थर जो निर्मित होते थे वो बहुत ही भद्दे होते थे, बेडौल होते थे तथा इनकी जो आकृति थी बहुत ही अजीब तरह होती थी, मतलब इनका कोई निश्चित आकृति नहीं था। जिस तरह पत्थर बन जाता था घिसने के पश्चात उसी तरह बनते थे। ये इनको रगड़ कर नुकीला बना देते थे। इस काल का मानव खुले आकाश में रहना पसंद करते थे। तो पूरा जो निम्न पूरा पाषाण है इसमें जो मनुष्य है ये खुले आकाश में रहना पसंद करते थे तथा ये पेड़ों पर भी अपना आवास बनाते थे।
जो हस्त, कुठार, विदारक, पापड़ी, पत्ते इस काल प्रमुख हथियार थे। इस काल में गाय, बैल, हिरण, जंगली सुअर, दरियाई घोड़ा का शिकार सामूहिक रूप से किया जाता था। मानव समूह में रहने लगा था। जो निम्न पूरा पाषाण काल है इसमें जो मनुष्य है वह समूह में रहने लगा था और इसी समय हिंसक पशुओं से बचाव के लिए एवं खाद्य संग्रह व आखेट करने के लिए मानव ने इस युग में पत्थरों का उपकरणों का निर्माण करना प्रारंभ कर दिया था। चलिए देखते हैं कि मध्य पूरा पाषाण में इनकी ये कितने विकसित हो चुके थे। तो जो मध्य पूरा पाषाण काल है इसका जो एज समय है यह 1 लाख ईसा पूर्व से 40,000 ईसा पूर्व तक है। और मध्य पूर्व पाषाण काल में शल्क उपकरणों का प्रयोग बढ़ गया, अर्थात मुख्य औजार के रूप में पत्थर की पपड़ियों से बने विभिन्न प्रकार के फलक, वेधनी, छेदनी और खुरचनी मिलते हैं। वेधनी और फलक जैसे हथियार भारी मात्रा में मिलते हैं, जिसमें और इसमें जो है इस अवधि की जो संस्कृति का प्रमुख प्रतिनिधि था वो निएंडरथल मानव थे तथा उनकी प्रकृति संस्कृति मोस्टेरियन संस्कृति थी। इस काल का विशिष्ट हथियार नाशपाती आकार की कुल्हाड़ी थी तथा साथ ही मूठ व हत्थों वाले उपकरण प्रयोग में लाए जाते थे। मानव गुफाओं में रहने लगे थे, अर्थात पूरा जो निम्न पूरा पाषाण है उसमें जो मनुष्य थे वो खुले आकाश में रहना पसंद करते थे, लेकिन मध्य पूरा पाषाण आते आते ये लोग गुफाओं में रहना पसंद करने लगे थे। वे गुफाओं के द्वार पर रात में अग्नि प्रज्वलित करने लगे थे, अर्थात इस समय तक जो अग्नि का आविष्कार हो चुका था तथा अग्नि की खोज के बाद ये मांस को भून कर खाने लगे थे और इससे पहले वे लोग मांस को उसी तरह खा जाते थे बिना भुने। तो चलिए देखते हैं कि उच्च पूरा पाषाण में क्या है। तो उच्च पूरा पाषाण का काल जो है 40,000 ईसा पूर्व से 10,000 ईसा पूर्व तक माना गया है तथा इस काल में क्रोमैग्नेन, ग्रिमाल्डी, कोम्ब, कोपेल, सांसलाद आदि मानव की ज्ञात शाखाएं थी। इस काल में मानव में बंधुत्व की भावना विकसित हो गई, अर्थात जो मनुष्य थे उसमें जो थे ये साथ साथ रहना था, भाईचारे की जो भावना थी वो विकसित रूप से हो चुकी थी। नए नए परिष्कृत हथियारों का प्रादुर्भाव हुआ, जिनमें नुकीले अस्त्र, रंधे, छेद करने वाले बरमे, भाले, हड्डी से बनाई गई बारीक सुई, बारह सींगों के सींगों से निर्मित उपकरण, हाथी दांत से निर्मित औजार शामिल है। अब मानव गुफाओं के साथ साथ झोपड़ी बनाकर भी रहने लगा था, अर्थात ये सब लोग जो अब तक तो गुफाओं में रहते थे, लेकिन इसके पश्चात जो था ये झोपड़ी बनाने लगे थे तथा अब मानव ने हाथी दांत की व मिट्टी की मूर्तियां बनाना आरंभ कर दिया था। साथ साथ ये लोग मूर्तियों को भी बनाना आरंभ कर दिए थे। तथा उच्च पूरा पाषाण जो काल था यह ह्यूम युग की अंतिम अवस्था थी। इस समय आधुनिक मानव होमोसेपियंस का उदय हुआ था। जो आधुनिक मानव है, जब यहाँ पर कई शाखाओं मानव बट गया, जिसमें क्रोमैग्नेन, ग्रिमाल्डी, कोम, कोपेल, सांसलात थे, तथा इन्हीं मानवों में कुछ थे जो होमोसेपियंस के नाम जाने जाते थे तथा इन्हीं मानवों में कुछ हैं जो कि आज विलुप्त हो चुके हैं। इस काल के औजार अधिक तेज व चमकीले थे। ये औजार आंध्र, कर्नाटक, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, दक्षिण उत्तर प्रदेश और बिहार के पठार में मिलते हैं। तो ये हो गए पूरा पाषाण काल का विभाजन। अब देखते हैं कि मध्य पाषाण काल है जो इसमें क्या था। तो मध्य पाषाण काल के मनुष्य के विकास का वह अध्याय है जो पूरा पाषाण काल और नौ पाषाण काल के मध्य आता है। इतिहासकार इस काल को 12,000 साल पूर्व से लेकर 10,000 साल पूर्व तक मानते हैं।
और जो कि मुख्यतः इसमें जो है ये 10,000 ईसा पूर्व से 5,000 ईसा पूर्व तक ही माना गया है। ये जो है ये अनुमानित भी है। तो अगला है कि मध्य पाषाण काल में आग की खोज हुई थी और धीरे धीरे मानव ने खेती भी सीख ली और आधुनिक मानव होमोसेपियंस विकसित हुए थे। तथा जो इस काल में लोगों जो मनुष्य थे इसमें वो दाह संस्कार की प्रक्रिया भी शुरू कर दी थी। साथ ही साथ सावधान में संबंध अनुष्ठान का भी प्रयोग करना शुरू कर दिया था। इस काल के लोग शिकार करके, मछली पकड़कर और खाद्य वस्तुएं इकट्ठा करके अपना पेट भरते थे। शिकार करने में कुत्ते का सहयोग लिया जाना प्रारंभ हुआ। मानव बड़े समूह की अपेक्षा छोटे छोटे समूहों में विचरण करने लगे थे। अर्थात ये लोग जो अब जब ये गुफाओं से निकल जब झोपड़ियों में रहने लगे थे तो ये लोग साथ साथ नहीं रहते थे तथा ये अलग रहकर जो थे छोटे छोटे समूह में अर्थात एक परिवार के रूप में रहते थे। मानव जो इसमें इस काल में मानव मांस को चूल्हे पर पकाना, घास को सिलबट्टे पर पीसना, पशुपालन करना जान गया था। तो इसमें जो है कि देख रहे हैं कि कितना अधिक मानव हो गया था। ये इस काल के जो उपकरण थे वह अत्यंत छोटे आकार के थे। ये लगभग आधे इंच से पौने इंच के बराबर थे। इस काल में मानव ने लघु औजारों का निर्माण शुरू कर दिया था। इन लघु उपकरणों का प्रयोग जो थे ये बाणों पर करते थे। यहाँ पर जो तीरंदाजी से भी अब शिकार होने लगे थे। तो नवपाषाण काल जो था, मध्य पाषाण काल में मनुष्य देख रहे हैं कितना मतलब जानने समझने लगे थे। अब देखते हैं कि नवपाषाण काल में मनुष्य कितना विकसित हो चुका था। नवपाषाण काल को नियोलिथिक युग काल या अवधि या नवपाषाण युग मानव प्रौद्योगिकी विकास की एक अवधि थी। नवपाषाण काल को नियोलिथिक युग कहा गया है, जिसकी शुरुआत हुई थी लगभग 95 ईसा पूर्व के आसपास हुई थी तथा एक अनुमानित डेट यह भी है कि इनकी शुरुआत 7000 ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व के मध्य हुई थी। भारत में नवपाषाण काल की शुरुआत जो थी वो 4000 ईसा पूर्व मानी जाती है। नवपाषाण की सर्वप्रमुख विशेषता मानव के आखेट से कृषि के ओर उन्मुख होना था। यहाँ पर जो थे ये लोग जो आखिर जो शिकार करने थे, अब तक ये सब शिकार से अपना पेट भरण पोषण करते थे, लेकिन कुछ समय पश्चात ये लोग कृषि भी करने प्रारंभ कर दिए थे। न्योलिथिक युग का आगमन सीमावर्ती होलिसेन एपिलियोलिथिक अवधि के बाद कृषि की शुरुआत के साथ हुआ और इसने नियोलिथिक क्रांति को जन्म दिया था। इसका अंत भौगोलिक क्षेत्र के आधार पर धातु के औजारों के ताम्र युग व या कांस्य युग में सर्वव्यापी होना या सीधे लौह युग में विकसित हुआ था। अर्थात अब तक आते आते ये लोग लोहे का भी ज्ञान रखना प्रारंभ कर दिए थे। न्योलिथिक युग कोई विशिष्ट कालानुक्रमिक अवधि नहीं है, बल्कि यह व्यवहारिक और सांस्कृतिक विशेषताओं का एक समूह है जिसमें जंगली और घरेलू फसलों का उपयोग, पालतू जानवरों का इस्तेमाल शामिल है। अर्थात यहाँ तक आते आते जंगली और जानवरों को भी ये सब पालने लेते थे तथा फसलों को भी उसे बुआई तथा सिंचाई करने लगे थे।
तथा इस काल में औजारों का स्वरूप जो था वह बहुत ही मतलब एक अच्छे तरीके से हो गया था। इसका एक नियमित आकार होता था तथा इनका जो औजार था वो हड्डियों का औजारों से बना हुआ था। नवपाषाण काल में मनुष्य की प्रकृति पर पूर्ण निर्भरता टूटने लगी थी, अर्थात ये लोग जो प्रकृति है उसके जो अनुकूल अनुकूल रहने लगे थे। तथा ये जो उस समय यदि भीषण बाढ़ हो आने लगता था, अर्थात यदि कोई चक्रवात उकार मतलब इस टाइप का कोई प्राकृतिक आपदा आने लगती थी, तो ये सब किसी स्थान पर चले जाते थे। इसके पहले सब नहीं जाते थे तथा उसी स्थान पर रहते थे तथा ये भारी मात्रा में मृत्यु को प्राप्त होते थे। इस काल में ही मनुष्यों ने सर्वप्रथम कृषि का शुरुआत की। कृषि हल बैल की सहायता से संपन्न होते थे। जौ, मटर, गेहूं, मक्का, बाजरा आदि विभिन्न प्रकार के खाद्यान्नों का उत्पादन किया जाता था। सेब सहित पतले छिलके वाले फलों का भी उत्पादन किया जाता था। कृषि के साथ साथ पशुपालन का विकास हुआ था। यहाँ पर यह भी नवपाषाण काल में ही कुत्ता जो था वह सबसे पहला पालतू जानवर बना था। उसके बाद जो थे वो बकरी, भेड़, सुअर, गाय, बैल को पालतू जानवर बनाया गया था। घोड़ों को सबसे अंतिम में पालतू जानवर बनाया गया था। मानव ने गाय के दूध का भी खाद्य पदार्थ के रूप में इस्तेमाल आरंभ कर दिया था, अर्थात ये लोग जो जानवरों से उसको दूध निकाल कर इसको ग्रहण करने लगे थे। चारागाह के क्षेत्रों में लोग अधिक संख्या में स्थायी रूप से बसने लगे थे, अर्थात ये जो पहाड़ों तथा जंगलों में रहते थे उसकी अपेक्षा ये लोग चारागाह के क्षेत्रों में अस्थायी रूप से बसने लगे थे। निवास के लिए अब घास फूस के स्थान पर मिट्टी, कच्ची ईंटों और पत्थरों में स्थायी आवास बनाया जाने लगा। इससे बस्ती और गांव का विकास हुआ था। अर्थात यहाँ तक आते आते नवपाषाण काल तक ये लोग बस्ती तथा इसको मतलब बस्ती का भी विकास होने लगा था। इस काल में चाक का आविष्कार हुआ। चाक की सहायता से अधिक संख्या में और सुगमता के साथ मिट्टी के बर्तन बनाए जाने लगे। इन बर्तनों का प्रयोग भोजन बनाने, खाना खाने, अनाज, खाद्य पदार्थों एवं पेय पदार्थों के संचय के लिए किया जाने लगा था। तथा ये रोटी, कपड़ा और मकान प्राप्ति ने सामाजिक व्यवस्था को अस्थायी आयाम भी दिया था। इस काल में मनुष्यों में धार्मिक अवस्थाएं भी पनपी। प्रकृति की जिन शक्तियों वर्षा, नदी, सूर्य, चंद्र, वृक्ष, पशु से मानव प्रभावित था या भयभीत होता था, उनकी पूजा करने की प्रथा शुरू हो गई थी। अर्थात यहाँ पर जो था ये लोग धार्मिक अनुष्ठान भी करने लगे थे। पुरोहित वर्ग का भी उदय हुआ था। इस काल में शव को दफनाया जाता था, साथ ही जलाया जाता था। अर्थात यहाँ तक जो शव को पहले छोड़ दिया जाता था, लेकिन इस समय तक आते आते ये लोग शव को दफनाने लगे तथा इसका जो दाह संस्कार भी करने लगे थे। तो चलिए देखते हैं कि कांस्य युग था। तो नहीं तो दोस्तों बस आज के लिए इतना ही। वीडियो को ज़्यादा लंबा हो गया है। यदि दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, कमेंट तथा शेयर जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के बीच में इसको जरूर से जरूर शेयर कीजिएगा, जिससे उनको भी इस वीडियो से लाभ प्राप्ति हो। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं हम अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।